Sir, यही मेरा अगला क्वेश्चन था जो आपने अपने इस आंसर में बोला कि salman khan की जो थोड़ी सी कम भी वर्ड ऑफ माउथ के ज़रिए जाती है वो भी फिल्म सौ करोड़ के ऊपर कमाती है अगर, तो क्या लगता है कि सलमान भाई का ये ये एक सुपर STARDOM है या फिर फैंस का लव है या फिर ईद की कुछ उनको ईदी मिलती है सर?
जी बिल्कुल। देखिए, मैं कहूँगा कि ईद फैक्टर बिल्कुल एक हॉलिडे का तो होना बहुत अच्छा होता है और बहुत बूस्ट मिलता है।
हम्म जी
एंड uh, जब salman khan की अगर आप देखें तो फिल्में लगातार ईद पर आई हैं और ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही ज़बरदस्त रहा है।
जी
और अगर आप ये भी देखें कि लोग एक्सपेक्ट भी करते हैं, दो हज़ार तेरह में सिर्फ उनकी एक ही साल था जब उनकी ईद पे फिल्म नहीं आई थी, उस वक्त उस साल में शाहरुख खान की चेन्नई एक्सप्रेस आई थी।
जी चेन्नई चेन्नई एक्सप्रेस आई थी,
बिल्कुल सही कहा आपने। तो आ, बाकी सालों में पिछले दस साल में उनकी फिल्में रिलीज़ हुई है एंड ज़बरदस्त काफ़ी फिल्मों ने बिजनेस किया है ना। कई बार ऐसा होता है कि आप ईद पे फिल्म रिलीज़ करते हैं और या फेस्टिवल पे रिलीज़ करते हैं या हॉलिडे पे रिलीज़ करते हैं, बट उस स्टार में दम भी होना चाहिए। और Salman Khan is the pied piper of Bollywood, यानी कि वो चलते हैं उनके पीछे बहुत सारी भीड़, ऑडियंस की भीड़।
भीड़,
अगर आप देखेंगे थिएटर के अंदर और थिएटर के बाहर ज़बरदस्त भीड़ होती है।
यस,
और ये बहुत कम लोग, बहुत कम एक्टर्स उस तरह का ड्रॉ उनके या पोटेंशियल है। एक ज़माने में अमिताभ बच्चन थे, मतलब मुझे याद है जब मैं सेवेंटीज़ में ग्रो कर रहा था, मैं बड़ा हो रहा था, आ, तो पाँच छः फिल्में उनकी एक साल में रिलीज़ होती थी और सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली सौ वीक चलती थी।
hmm exactly exactly
exactly, एक एक साल में छः छः फिल्में लगती थी और सारी एक से बढ़कर एक हिट हिट होती थी। तो कहने का मतलब ये that is star power, that is not star power actually, that is super star power.
superstar.
He is a mega star. Amitabh Bachchan ने अपने दौर में मेगा STARDOM हासिल किया, salman khan ने वो मेगा STARDOM आज हासिल किया है।
वाह वाह सर, बहुत मीनिंगफुल एकदम आप, और प्लस ये जो कंपैरिजन है, this is amazing amazing sir.